नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। धन प्राप्ति के लिए, कर्जों से मुक्ति के लिए और मुकदमों से छुटकारा पाने के लिए एक ऐसा प्रयोग हम बताएंगे जो नौकरी भी दिलवाता है, आपका व्यापार भी चलता है। अगर आप मुकदमों में फंसे हैं तो उनसे भी छुटकारा दिलाता है। कोई भी मुश्किल हो, लेकिन इस प्रयोग को कर लिया जाए, क्योंकि आज हम जिस पत्ते की बात करेंगे वो तंत्र क्रियाओं में ही उसका काम हो आता है और वो प्रयोग भी किया जाता है। इस पत्ते को जब आप इसका प्रयोग कर लेंगे तो आपकी जो भी कामना है बस आपको कहना है, और कहने के साथ, इस प्रयोग को करने के साथ ऐसी मान्यता है कि सात दिन से सवा महीने के बीच आपकी समस्याओं का समाधान आपको मिल जाता है। तो आज हम जिस पौधे की बात करेंगे उसका नाम है आक का पौधा, जिसको हम मदार कहते हैं। वही पौधा जो शिव जी को सबसे प्रिय है। सिर्फ शिव जी को ही नहीं, भगवान गणेश की आकृति मानी जाती है। ये पौधा बहुत पुराना हो जाता है, इसकी जड़ में भगवान गणेश की आकृति बन जाती है। साथ ही बहुत सारे लोग मोटा सा जब, जब बहुत पुराना पेड़ है उसका निकलता है तो गणेश जी की आकृति इसमें भी बनवाकर फिर पूजा करते हैं। ये अपने आप में स्वयं सिद्ध है ये पौधा। तो इस पौधे का महाप्रयोग चलिए जानते हैं। ये प्रयोग करेंगे किस दिन? किसी भी शनिवार, किसी भी मंगलवार के दिन आप कर सकते हैं। दोनों दिन में से जिस दिन आपकी सुविधा हो। महिलाएं ये प्रयोग करेंगी तो ज़रूर, लेकिन उनको ये माला पहनाना नहीं है। आज हम जो प्रयोग बताएंगे, देखिए आक का पत्ता, मदार के पेड़ का पत्ता 108 की संख्या में ले आइए। याद रखिए 108 पत्ता लाना है। 107 पत्ते पर सिंदूर घी मिक्स करके या सिंदूर में तेल भी मिक्स कर सकते हैं आप, चमेली का तेल। और 107 पत्ते में लिखिए सीताराम। ज़्यादा अच्छा रहेगा लिखना सीताराम, नहीं तो आप राम भी लिख सकते हैं, ठीक है। आप कि जैसे यहाँ पर देखिए कॉटन बड है, उसके सहारे लिख लिखने का इसमें प्रयास है, और आप उंगली से भी लिख सकते हैं, किसी भी चीज़ से लिख सकते हैं। कॉटन बड वगैरह ज़्यादा अच्छा रहेगा, उसमें अच्छे से घोल को तैयार कर लें, फिर उसमें डीप कर करके लिखें। एक पत्ता जो है, याद रखिए 107 पत्ते में लिखना है सीताराम, 108 पत्ता लेना है, लेकिन एक पत्ता सबसे मेन यहीं पर है, इसमें आपको कुछ नहीं लिखना, कुछ नहीं लिखना। और इस पत्ते को यूं ही मोड़ लें, गोल सा मोड़ लें, और मोड़ते समय अपने मन की कामना कहें। आपको मुकदमों से छुटकारा चाहिए, आप बोलिए। आपको जॉब प्राप्ति कराना, यानी कि आप नौकरी के लिए प्रयास रहते हैं, आप चाह रहे हैं इंटरव्यू में सफलता मिल जाए, एग्जाम दिए हैं रिजल्ट आपके पक्ष में आ जाए, आप अपना मकान चाहते हैं, बहुत तरह की चीज़ें हैं, दुकान चाहते हैं, तो आप अपनी कामना कहकर इस एक पत्ते जिस पर आपने कुछ नहीं लिखा उसको गोल से आप मोड़ लें। सारे पत्ते नहीं मोड़ना, सारे पत्ते खुला रहेंगे, एक पत्ता को मोड़ लें और लाल मौली धागा के सहारे सारे पत्तों को बांध कर माला बना लें। जो एक पत्ता आपने बिना कुछ लिखे मोड़ा है उसको भी कहीं पर भी आप उसको डालकर अच्छा से बांध दें, इस माला के बीच में ही, कहीं भी। ये नहीं है कि आपको यहाँ डालना है वहाँ डालना है, कहीं भी डाल दें, कोई दिक्कत नहीं है। और डालने के बाद पास के किसी भी हनुमान जी के मंदिर में जाइए, घर में मत कीजिएगा ये प्रयोग। मंदिर में जाने के बाद आप अगर पुरुष हैं तो हनुमान जी को पहना दीजिए, अगर आप महिला हैं तो उनकी चरणों में रख दीजिए। अपनी कामना कह के उनसे प्रार्थना करें, आपकी जो भी मुश्किलें हैं हनुमान जी की कृपा से सात दिन से सवा महीने के अंदर उन मुश्किलों का समाधान आपको मिल जाएगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे, इससे लाभ हो तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से ज़रूर शेयर करें ताकि उनका भी भला हो जाए, और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। धन्यवाद।